तो आज का जो टॉपिक है वो है कि हमने एक्सरसाइज फोर पॉइंट टू को सॉल्व करना है और ये एक्सरसाइज जो है वो डिपेंड कर रही है प्रॉपर्टीज़ ऑफ detrminant. पिछले लेक्चर में हमने सिक्स प्रॉपर्टीज़ के बारे में जाना था और मैंने वन बाय वन उन प्रॉपर्टी को कैसे यूज़ करते हैं वो भी हमने देखा था। तो इस क्वेश्चन जो भी इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन है उन प्रॉपर्टीज़ का ही हमने यूज़ करना है। तो मैंने यहाँ पे दो क्वेश्चन लिखे हैं, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ये क्वेश्चन नंबर थर्ड है एक्सरसाइज फोर पॉइंट टू का। तो कहता है कि इसे आप प्रूव करें दोनों क्वेश्चन को कि इसे ज़ीरो के बराबर है। तो अगर हम प्रॉपर्टी का यूज़ ना करें तो हमने क्या करना है, इनको एक्सपेंड करना है। क्या करेंगे, एक किसी एक रो या किसी एक कॉलम को एक्सपेंड करना पड़ेगा और उसके बाद हम देखेंगे कि इसकी वैल्यू ज़ीरो आती है, लेकिन वो हमारा लेंथी प्रोसेस है। अब हमारे पास सिक्स प्रॉपर्टीज़ हैं, तो इस क्वेश्चन में हमने वो प्रॉपर्टी यूज़ करनी है और इसे शो करना है कि ये detrminant जो है ज़ीरो के बराबर है। तो हमने प्रॉपर्टी की थी कि detrminant कब ज़ीरो होगी।
प्रॉपर्टी थी जब उसकी दो रो या दो कॉलम जीरो।
हमारा था कि जो detrminant है, detrminant की जैसे ये ऑर्डर थ्री है तो इसमें कोई दो रो या कोई दो कॉलम उनके एलिमेंट्स आइडेंटिकल हों, मतलब कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स आइडेंटिकल हो तो वो detrminant ज़ीरो होगी। दूसरा इसमें एक और करेक्शन कर देता हूं मैं कि अगर किसी रो के सारे एलिमेंट या कॉलम के सारे एलिमेंट ज़ीरो आ जाएं तब भी उस detrminant की वैल्यू जो है ज़ीरो होगी। तो अब हमने इसे ज़ीरो प्रूव करना है, तो हम क्या प्रूव करेंगे कि इन तीन रो या तीन कॉलम के किसी दो के एलिमेंट सेम आ जाए। उसके लिए आप रो को ऐड कर सकते हैं। हमने सिक्स जो प्रॉपर्टी थी वो उसमें किया था कि जो सिक्स प्रॉपर्टी क्या कहती है कि आप किसी भी रो को किसी नंबर के साथ, स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो, ऐड कर सकते हो दूसरी रो के साथ, या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे वो प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे। करेंगे क्यों? क्योंकि हमने दो रो के या दो कॉलम के जो एलिमेंट्स हैं उनको हमने इक्वल करना है। अब देखो ये x plus a, y plus b, z plus c है जो थर्ड कॉलम है। अब यहाँ देखो इन दोनों कॉलम को अगर मैं ऐड कर देता हूँ, मैं यहाँ पे ऑपरेशन लगा देता हूँ सी वन में C one plus C two कर देता हूँ, क्या किया मैंने कि जो सी वन मेरे पास कॉलम है उसमें मैंने सी टू को ऐड कर दिया, तो मेरे पास आ गया x plus a, y plus b, z plus. मैंने सेकंड कॉलम में कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, थर्ड कॉलम में भी कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, तो उसके एलिमेंट एज it is. बार बार आपको मैं ये स्ट्रेस दे रहा हूँ, कल भी मैं स्ट्रेस दे रहा था कि मैं जो चीज़ बोल रहा हूँ आप उसके ऊपर ध्यान देना। जहाँ मैं स्ट्रेस दे रहा हूँ, क्या स्ट्रेस दिया मैंने कि आपने ऑपरेशन लगाया सी वन में, सी टू में आपने कोई ऑपरेशन लगाया, सी थ्री में आपने कोई ऑपरेशन लगाया, उनके एलिमेंट एज it is ही आ जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए सी वन और सी थ्री के जो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट है they are identical, और इस detrminant की वैल्यू, ठीक है, तो दो प्रॉपर्टी यूज होगी। एक हमने कौन सी प्रॉपर्टी यूज की कि आप किसी रो को ऐड कर सकते हो या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। दूसरा हमने ये प्रॉपर्टी यूज की कि इनकी जो एलिमेंट्स हैं किसी दो कॉलम के, they are identical, so their value is determinant की वैल्यू जो है जीरो। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे देखें two three five seven eight nine, तो यहाँ पे इसे ज़ीरो प्रूव करना है, तो ज़ीरो तभी प्रूव करेंगे इन या कॉलम में या कॉलम में या रो में एलिमेंट सेम कर दो। तो यहाँ पे कोई <clears throat> कोई स्केलर है जिसे आप मल्टीप्लाई कर सको, दो रो दो रो या दो कॉलम बराबर आ जाएं, चेक करें,
नाइन
सोचो किसी एक कांस्टेंट से, किसी एक नंबर से किसी रो के पूरे एलिमेंट या कॉलम के एलिमेंट मल्टीप्लाई करें तो वो किसी इसमें जो भी यहाँ पे एलिमेंट है वो बराबर आ जाए। तो यहाँ से अंडरस्टूड है कि ये वाला जो थर्ड रो है, थर्ड कॉलम है, उसके एलिमेंट बड़े हैं, तो इन दोनों में से किसी किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई किया जा सकता है। वो अपना नंबर ढूंढो खुद कि किससे मल्टीप्लाई करें।
तो कॉलम टू को नाइन से मल्टीप्लाई।
अगर मैं इस कॉलम टू को नाइन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ
Yes sir.
तो मेरे पास ये बन जाएगा, क्या बन जाएगा सिक्सटी थ्री। लेकिन मेरे पास यहाँ पे क्या है, लेकिन मैं इसमें ऐड कर दूं तो सिक्सटी फाइव बन जाएगा। मतलब मैं ऑपरेशन लगाऊं, क्या ऑपरेशन लगाऊं कि सी वन में ऑपरेशन लगाऊं। सी वन में मैं क्या कर रहा हूं कि जो सी टू है,
Nine
जो सी टू है सी वन में ऐड कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं nine C,
nine two.
देख लो, सी वन में ऑपरेशन लगा रहा हूँ, सी वन में मैं ऐड कर रहा हूँ, क्या ऐड कर रहा हूँ, सी टू को। लेकिन सी टू को ऐड करने से पहले सी टू को मैं नाइन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। ऐड क्या कर रहा हूँ मैं, सी वन में सी टू को ऐड कर रहा हूँ, सी वन में सी टू को ऐड कर रहा हूँ, लेकिन ऐड करने से पहले मैंने सी टू को नाइन से मल्टीप्लाई कर दिया। तो मेरे पास जो ऑपरेशन जो यहाँ पे ऑपरेशन के बाद आएगा, मैंने सी टू में कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, मैं बार बार बोल रहा हूँ, सी वन में लगाया, सी टू में ऑपरेशन नहीं लगाया, उसके element as it is. C three में कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, उसके एलिमेंट।
As it is.
आपने सी वन में ऑपरेशन लगाया, क्या ऑपरेशन लगाया आपने जी, इसे नौ नाइन से मल्टीप्लाई किया, Nine से मल्टीप्लाई किया, सिक्सटी थ्री सिक्सटी टू में ऐड हो गया जी।
Yes sir.
Sixty five.
चलिए फिर इसे नाइन से किया, ये सेवेंटी फाइव और ये कितना आ गया, और यहाँ पे देखिए इन दोनों कॉलम के एलिमेंट्स जो हैं कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट सेम है। सो हमारे पास प्रॉपर्टी कहती है कि अगर elements of any row, any two row two column, they are identical, so that determinant is equal to zero. तो समझ आया कि प्रॉपर्टी कैसे यूज हो रही है? ठीक है, नोट कर लो, फिर आगे चलते हैं। तो ये टेंथ क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है। तो हमने detrminant सॉल्व करनी है विदाउट एक्सपेंडिंग। आपको एग्जाम में क्वेश्चन आएगा solve the determinant without expanding. जब विदाउट एक्सपेंडिंग की बात आती है तो हमने यूज़ करनी है प्रॉपर्टीज ऑफ detrminant. ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपने तीन स्टेप मैंने यहाँ लिखे हैं। इन तीन स्टेप को आपने अपने दिमाग में रखना है जब भी हमने इस प्रकार के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। मोस्ट प्रोबेबली ये स्टेप आपके काम आएंगे। कुछ एक क्वेश्चनों में जो कुछ टिपिकल टाइप क्वेश्चन होंगे, हो सकता है वहाँ पे आ, कुछ एक्स्ट्रा वहाँ पे हमें स्टेप करने पड़े, लेकिन बेसिक स्टेप फिर भी यही रहेंगे। पहला स्टेप क्या है? Make all elements of a row या कॉलम इक्वल। आपने कोशिश करनी है किसी एक रो या किसी एक कॉलम के जो एलिमेंट्स हैं वो इक्वल आ जाएं। अब इक्वल कैसे आ सकते हैं? ऑपरेशन लगा के। आप किसी एक रो को दूसरी रो के साथ ऐड करके आप इक्वल कर सकते हैं, आप किसी रो को किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करके फिर दूसरी रो में ऐड करके या सब्ट्रैक्ट करके वो नंबर, वो सारे एलिमेंट्स किसी एक रो के या किसी एक कॉलम के बराबर आ सकते हैं। पर्टिकुलर किसी एक स्केलर के साथ किसी रो को मल्टीप्लाई करके आ सकता है। किसी रो के एलिमेंट में से कोई कॉमन एलिमेंट बाहर आ सकता है, तब वो इक्वल हो सकता है। ये सारी पॉसिबिलिटी हैं। जब आपके एलिमेंट्स इक्वल आ जाते हैं तो आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है कि टेक कॉमन, जो भी उसमें कॉमन बन जाएगा, टर्म्स बन जाएंगी किसी एक रो के, जो सारे एलिमेंट्स की बात कर रहा हूँ, और सारे कॉलम कॉलम के सारे एलिमेंट्स के, तो वो आपने कॉमन बाहर ले लेना है। जब आप कॉमन बाहर ले लेंगे तो फिर आपके पास क्या आएगा, वन वन आएगा। क्या आ जाएगा, उसके जो तीन एलिमेंट हैं उसमें तीन एलिमेंट के जो एलिमेंट हैं वो रो के या कॉलम के, वो क्या बन जाएंगे, वन वन। फिर अगला स्टेप है कि मेक टू एलिमेंट ज़ीरो, उन तीनों में से किसी दो को आप ज़ीरो बना दो। फिर कितने एलिमेंट बच गए आपके पास, एक बचा, उसको एक्सपेंड कर लेना आपने। समझा गया? तो चलिए हम ये स्टेप यहाँ पे यूज़ करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये detrminant को हमने ये प्रूव करना है, तो मैं ये detrminant यहाँ पे ले लेता हूँ, x plus four two x two x two x x plus four two x two x two x x plus four. तो हमने ये प्रूव करना है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनके आंसर को देख ही देखकर ही आपको आइडिया आ जाएगा। तो हमने प्रूव करना है ये वाला, ठीक है। तो मैं बोल रहा था कि आपने इनकी जो आंसर है उन आंसर को पहले देखना है। आंसर में ही आपका स्टेप छुपा है। देख लो, फाइव एक्स प्लस फोर, तो पहला स्टेप क्या कहता है, make all elements of a row equal. हमने किसी एक रो या किसी एक कॉलम के एलिमेंट्स इक्वल करने हैं, तो मैं ना फर्स्ट रो के एलिमेंट इक्वल करना कर रहा हूँ। अब मैं इसके कर रहा हूँ तो मुझे यहाँ पे दिख रहा है फाइव एक्स प्लस फोर। क्या यहाँ पे किसी रो को, दो रो को या तीन रो को ऐड करने पर क्या फाइव एक्स प्लस फोर मिल रहा है?
Yes sir.
मिल रहा है। तो यहीं से आपका स्टेप जो है छुपा हुआ है। तो मैं क्या कर सकता हूं कि आर वन में ऑपरेशन लगा सकता हूं कि R one plus R two plus R three. मैंने क्या किया, आर वन में are to भी ऐड कर दिया, आर थ्री भी, भी ऐड कर दिया। कर सकते हैं हम किसी रो को ऐड करने पर, एक रो में दूसरी रो या तीसरी रो, तीनों रो को ऐड कर दो तो उसकी वैल्यू में कोई अंतर नहीं आता। ये हमने प्रॉपर्टी में पढ़ा था। तो मेरे पास यहाँ पे ऑपरेशन लगाने के बाद क्या आ जाएगा जी,
Five x plus four.
Five x plus four, five x plus four.
और बाकी में कोई ऑपरेशन नहीं लगाया, सो एज it is. ठीक है, नेक्स्ट स्टेप मैंने क्या कहा, Common.
Common.
जब आपका फर्स्ट स्टेप में किसी रो के किसी कॉलम के एलिमेंट्स सेम आ जाते हैं, इक्वल आ गए, तो हमने इसका कॉमन ले लेना है। कॉमन लेने के बाद मेरे पास क्या आ गया, वन वन,
One, two x, x plus two as it is.
ठीक है। थर्ड स्टेप क्या कहता है, मेक टू एलिमेंट जीरो। अब मेरे तीन एलिमेंट वन वन है, इनमें से दो को जीरो बना देना है। तो अमूमन आपने क्या करना है कि ये लास्ट वाले ही दो जीरो बनाने हैं, क्योंकि आपको एक्सपेंड करना आसान हो जाएगा। फिर वन को एक्सपेंड करना ना, तो ये जीरो कैसे बनेगा, ये वन इसमें से माइनस कर तो जीरो बन जाएगा। तो वन इसमें से है तो ये कौन सा कॉलम है, ये कौन सा कॉलम है, तो मैं ऑपरेशन लगा सकता हूं कि सी टू में से सी वन कर देंगे तो यहाँ पे जीरो बन जाएगा। कॉरस्पॉन्डिंग बाकी एलिमेंट में भी आपने ही ऐसे माइनस करना है, जरूरी नहीं कि आपने यही जीरो किया तो इनको नहीं माइनस करना, आपने इनको इसे जीरो करना है। ये आपका स्टेप है कि आपका मकसद है कि मैंने इसको जीरो बनाना है। जीरो बनाने के लिए इसे इसमें से माइनस करना पड़ेगा, तो आपने बाकी भी ऐसे ही करना, अगर माइनस कर रहे हो तो इनको भी इसमें से माइनस करना है। आप इसे भी जीरो करना चाहते हो तो सी थ्री में सी वन कर दो, सी वन को मैंने सी टू कर दिया, सी वन को ही सी थ्री कर दिया। तो मेरे पास यहाँ पे क्या बन जाएगा जी, यहाँ पे है फाइव एक्स प्लस फोर और ये है one two x two x. One में से वन गया, इसमें से माइनस क्या देख लो, टू एक्स इसमें से माइनस करेंगे तो ये टर्म जो है माइनस हो जाएगी, या फोर प्लस है फोर माइनस एक्स, इसे भी माइनस करेंगे। फिर आपने सी वन को सी थ्री किया, इसे किया, इसे करेंगे यहाँ पे, ठीक है। लास्ट आपका क्या स्टेप है कि आपने एक्सपेंड करना है। आपने किसे एक्सपेंड करना अब, ओनली वन, क्योंकि नॉन जीरो यही है। इसे एक्सपेंड करेंगे तो मल्टीप्लाई जीरो करके जीरो, इसे एक्सपेंड करेंगे जीरो, मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, तो हमारा सिर्फ वन एक्सपेंड करना है। तो वन का रो और वन का कॉलम डिलीट, तो मेरे पास आएगा four minus x zero zero four minus x. आप इसे सॉल्व करके देखें, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है तो फोर माइनस एक्स का होल स्क्वायर, इनको फाइनल आंसर और यही आपने प्रूव करना था। तो नोट करें, फिर एक और क्वेश्चन करते हैं। This is question number eleven first part. तो इस detrminant को आपने प्रूव करना है a plus b plus c का होल क्यूब। तो यहाँ पे पहले इसे लिख लेते हैं, मेरे पास स्पेस कम है ना, तो मैं यहीं इसी को मान के चलता हूँ, ये थोड़ा अलग कर लेते हैं। हमने ये प्रूव करना है, ठीक है। तो मेरा फर्स्ट स्टेप ये आ गया। तो मैंने कहा आंसर में ही आपका स्टेप छुपा हुआ है। तो a plus b plus c, तो यहाँ पे आपने फर्स्ट स्टेप क्या करना है कि make all elements of a row or column equal. तो इक्वल बनाने हैं, उसके लिए आप रो ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो क्या पहला स्टेप हम देखेंगे, किसी रो को ऐड करके देखते हैं, क्या एक रो या दो रो को ऐड करने पर क्या हमारे पास एलिमेंट इक्वल बनते हैं, मतलब ये वाले एलिमेंट बन सकते हैं, क्योंकि इसमें हिट एंड ट्रायल मेथड होता है।
है सर एक मेथड।
देखो,
टू ए में से अगर हमने टू ए माइनस कर दिया, एक C two minus C three कर दिया और C three minus C two कर दिया, तो दो एलिमेंट जीरो हो गए, तो ए माइनस बी के अलोंग एक्सपेंड कर दिया।
तो हमारा पहला स्टेप था कि हमने इक्वल बनाना है, ठीक है। तो क्या मैं किसी रो को ऐड करने पर ऐसा कर पा रहा हूं? मैंने कहा आपका जो आंसर है उसी में स्टेप छुपा है। अगर मैं रो को ऐड कर देता हूं, first second row third row को फर्स्ट में ऐड कर देता हूं, मेरे पास ए है, यहाँ पे माइनस बी है, टू बी जब इसमें ऐड करूंगा तो टू बी बी से बी चला गया, plus B, to सी को इसमें ऐड करूंगा
Plus B plus C.
Plus सी, तो A plus B plus C मिल जाता है यहाँ पे। सिमिलरली आप यहाँ पे देखो, तो मेरे पास जो ऑपरेशन है वो है आर वन में ऐड कर रहा हूँ, R one plus R two plus R three करके देखो, A minus B minus C plus two B plus two C करके बताता हूँ आपको। ये इसमें ऐड कर दिया, ये दोनों इसमें ऐड करे, two A plus B minus C minus A plus two C, इन दोनों को इसमें ऐड किया, two A plus two B C minus A minus B. अब देखें बाकी में मैंने कोई ऑपरेशन लगाना तो वो एज it is, ये आपने ध्यान देना।
यहाँ पे two C two C C minus A minus C minus A minus B. यहाँ देखिए जी, ये है ए माइनस बी और plus two B plus B minus C plus two C. यहाँ पे टू ए में से ए चला गया, ए बी प्लस के और बी प्लस के रहेंगे, माइनस सी और plus two C, two A में से ए चला गया ए, टू बी से बी चला गया B plus C as it is, और नीचे जो एलिमेंट हैं सेकेंड रो के और थर्ड रो के वो एज it is आ जाएंगे। ये आ गया two B B minus C minus A two B two C two C C minus A minus. तो हमारा पहला स्टेप हो गया कि हमारे जो फर्स्ट रो के एलिमेंट्स हैं they are equal. तो हमारा स्टेप क्या है, टेक कॉमन। तो हमने इसे कॉमन ले लेना है, तो मैं इसे कॉमन ले रहा हूँ, मेरे पास क्या आ गया two C two C C minus A. चलिए नेक्स्ट हमारे पास क्या स्टेप है, मेक टू एलिमेंट जीरो। तो तीन है जो वन टू थ्री, तो मैंने कहा ये लास्ट वाले जीरो करने हैं। तो जीरो करने का मेथड क्या करेंगे, यहाँ पे आपने ना ऑपरेशन सामने लगाना है, ठीक है। मेरे पास ज़रा स्पेस की कमी है तो मैं आगे पीछे लिख देता हूँ। तो क्या ऑपरेशन लगाएंगे, यहाँ नीचे लगाते हैं सी टू में से और सी थ्री में से। अब ध्यान दीजिए, फर्स्ट कॉलम में आपने कोई ऑपरेशन लगाया, यहाँ पे रो में लगाया तो रो लिखा है, यहाँ कॉलम में लगाया तो कॉलम, अगर ऐसे माइनस करूँगा तो कॉलम, ऐसे माइनस करूँगा तो रो। तो इसमें कोई ऑपरेशन लगाया बेटा एज it is, इसमें माइनस करो, इसमें माइनस करो, देखो ना B plus two B plus के है, यहाँ बी प्लस का है, आप इसे माइनस कर रहे हो, जब आप माइनस करोगे तो माइनस टू बी आ जाएगा, माइनस टू या plus B, minus B minus C minus A, two C इसमें से माइनस करेंगे ज़ीरो, फिर वन इसमें से माइनस करेंगे, टू बी को टू बी में से माइनस करेंगे, और यहाँ पे थर्ड क्या है टू सी, टू सी को इसमें से माइनस करेंगे, C minus A minus B minus two C. चलो कर ही देते हैं। सम टाइम तो मुझे लग रहा है कि सिंपल कैलकुलेशन में भी आप थोड़ा सा हाथ तंग हो गया आपका।
A plus B plus C. चले हम्म one two B two C, तो zero minus B minus C minus A zero zero zero, और यहाँ पे minus A minus B minus C। ठीक है, चलिए आप देखें सॉल्व कर लें, एक्सपेंड ही करना ना आपने। चलिए एक्सपेंड करना है, वन को एक्सपेंड करना है, तो आपके पास क्या detrminant बन जाएगी, minus B minus C minus A, this is zero, this is zero, minus A minus B minus C. Next देखें, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, आप और भी कर सकते हैं, देखो कॉमन निकाल सकते हैं और आपको थोड़ा सा आसान हो जाएगा। इन तीनों माइनस बाहर निकालो, A plus B plus C, यहाँ जीरो जीरो, यहाँ जीरो, इन दोनों माइनस बाहर निकालो, कितने माइनस बाहर आए, माइनस माइनस, तो आप इसे सॉल्व कर लो, ये होल स्क्वायर ऑलरेडी है, तो क्या आप लिख सकते हैं A plus B plus C का क्यूब, यही हमने प्रूव करना था। ठीक है, चलिए नोट कर लो। तो ये फोर पॉइंट एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है। तो हमने प्रूव करना है इसे कि ये है is equal to one plus A square plus B square plus C square. तो जैसे हम पहले स्टेप फॉलो करते आ रहे हैं कि पहला स्टेप हम कहते हैं कि make all elements of a row equal. हमने किसी रो या कॉलम के एलिमेंट्स जो है वो हमने इक्वल करने की कोशिश करनी है। तो मैंने ये भी कहा कि आप आंसर को चेक करें, क्या वहाँ से आपको कोई आइडिया मिल सकता है कि आप क्या स्टेप आपको लेना चाहिए। तो यहाँ पे ध्यान दें, one plus A square plus B square plus C square है, यहाँ पे कहीं पे भी आपको ए स्क्वायर तो दिख रहा है, वी स्क्वायर और सी स्क्वायर नहीं दिख रहा आपको। ठीक है, तो दूसरा हमने ऐड करना है, ऐड करके हम कहते हैं कि आप इसके एलिमेंट सेम करके देखो। तो देखो आप कॉलम वाइज ऐड करके देखो या रो वाइज ऐड करके देखो, क्या आपके पास ये ऐसा स्टेप, ये वाला जो आंसर है ये मिल रहा है कहीं, या इसके एलिमेंट आपके इक्वल हो रहे हैं, चेक करके देखो रो वाइज या कॉलम वाइज।
अगर तीनों को ऐड करता हूँ तो मेरे पास आता है A square plus one A B plus C A, यहाँ पे बदल जाता है ए बी सी बी आ जाता है, बी स्क्वायर प्लस वन आ जाता है। इन तीनों को ऐड करूँ तो तीनों यहाँ पे जो एलिमेंट्स आ रहे हैं तीनों अलग आ रहे हैं। कॉलम वाइज ऐड करता हूँ तब भी आपके पास यहाँ पे A square A B A C, फिर यहाँ पे ए बी बी स्क्वायर आ जाता है, बी सी आ जाता है, बस सब में अलग अलग है। तो एडिशन वाला तो हमारा यहाँ पे नहीं चल रहा। किन्हीं दो को ऐड करके इसमें सेलेक्ट करके देखो तब भी आप देखेंगे नहीं होगा। तो ये इस टाइप के कुछ क्वेश्चन टिपिकल टाइप होते हैं, ठीक है। इन क्वेश्चनों को हम प्रैक्टिस से ही हल कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये जो फर्स्ट रो है, क्या इसमें से कोई एलिमेंट कॉमन है? ए है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि फर्स्ट में नहीं है, ए नहीं है, ए स्क्वायर वन है, ए स्क्वायर प्लस वन है। क्या मैं इसे फिर भी ऐसे कर सकता हूं? देखना, ध्यान देना, मैंने ए कॉमन ले लिया बेटा, अगर मैंने कॉमन लिया तो यहां पे ए नहीं था इसके साथ, मैंने डिवाइड कर दिया। रिवर्स में चलो, ए जो आपने बाहर टर्म ली है वो आपको अंदर मल्टीप्लाई भी करनी है। तो यहां से ए मैंने बाहर लिया तो जब मैं उल्टा करूंगा तो ये ए हट जाएगा, यहां से ए बाहर गया, क्या बचा, और यहां से Similarly जो सेकंड रो है उसमें से बी कर सकता हूं बाहर, मेरे पास यहां पे क्या बचेगा, यहां पे
Yes sir. B C. Yes sir. A B square plus one upon B C.
और यहां पे। चलिए थर्ड रो में मैं सी कर सकता हूं, कॉमन ले सकता हूं, कॉमन ले सकता हूं, A B C square plus one upon C, यहां तक ठीक है।
C.
नेक्स्ट देखें ए बी सी। अब मैं क्या कर रहा हूं, ये जो कॉलम है अब मैं इसे ए से मल्टीप्लाई कर रहा हूं। क्या कर रहा हूं मैं, यहां पे मैं जो कॉलम है सी वन उसे मल्टीप्लाई कर रहा हूं ए से, इसे किससे कर रहा हूं, बी से, और तीसरे को किससे कर रहा हूं। तो जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा इसे ए से तो मेरे पास यहां पे क्या बचेगा, यहां पे, यहां पे, और मुझे बाहर ए लिखना पड़ेगा।
A square plus one. A square. A square.
अंदर मैंने मल्टीप्लाई किया, बाहर मुझे क्या करना पड़ेगा, सेकेंड कॉलम को मैं अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूं,
B square plus one B square.
बाहर डिवाइड करना पड़ेगा। सिमिलरली यहाँ पे भी C square C square C square plus one, और यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो ये कैंसिल, बाहर वाला खत्म, अब बच गया चाहिए। अब देखो आपको चाहिए था A square B square C square, तो अब आपको ये दिख रहा है A square B square C square दिख रहे हैं। अब हमारा काम है वो वाला लेके आना। तो क्या हम किसी रो कॉलम में कोई ऑपरेशन लगा सकते हैं जिससे कि ये बनता हो?
Yes sir.
किसमें?
C one C two C three
Column wise. हम कॉलम वाइज सी वन में C one plus C two plus C three कर दें, कॉलम वाइज, रो वाइज नहीं। रो वाइज में तो A square A square A square इकट्ठा हो जाएगा, यहाँ B square B square B square बन जाएंगे, यहाँ C square C square. Column wise करता हूँ तो मेरे पास आता है one plus A square plus B square plus, second में भी one plus A square plus B square plus, यहाँ पे भी one plus A square B square C square, और यहाँ पे बच गया B square B square plus one B square C square C square C square plus one. तो ये एलिमेंट फर्स्ट में कॉमन है, ठीक है, तो इसे कॉमन ले लेते हैं, one plus A square B square C square, और यहाँ पे क्या बच गया one one one, यहाँ पे B square B square plus one B square C square,
one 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 C square C square C square plus one
ठीक है। नेक्स्ट हमारा स्टेप क्या है बेटा,
की two element
common ले लिया, make two element zero, तो क्या ऑपरेशन लगा सकते हैं, are to में R two minus one, R three में R three minus R one, तो लगाएं, आर वन में कोई ऑपरेशन नहीं लगा, एज it is.
zero R two minus R
ध्यान से देखो, ठीक है, हाँ जी, ज़ीरो, इसमें से माइनस किया वन, इसमें से माइनस किया ज़ीरो, इसमें से माइनस ज़ीरो, इसमें से माइनस ज़ीरो, इसमें से माइनस, तो one plus A square plus B square plus C square. तो सॉल्व करें,
yes sir. One की रो कॉलम कैंसिल।
देखो इस कॉलम में एलिमेंट देखो, अब ये मत देखो, अब ये वाले देखो, कॉलम बन के देखो, कॉलम बन के मैंने कहा मेक टू एलिमेंट जीरो, वो किसी रो के भी हो सकते हैं, किसी कॉलम के भी हो सकते हैं। इनके हमने ये तो कॉलम में तीन एलिमेंट है, तीन में से दो जीरो, तो आपने क्या एक्सपेंड करना है वन, तो वन का रो वन का कॉलम छोड़ दो, ये आ गया,
वन
इसे सॉल्व करो, <laughs>
वन आया
This is your answer. ठीक है जी। तो I think आपको अब समझ आया कि कुछ स्टेप तो सीधे हैं, हम इन तीन स्टेप से करके तो हम क्वेश्चन, लेकिन कुछ क्वेश्चन आपको ऐसे आ सकते हैं जिसमें थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, तो कीप प्रैक्टिसिंग, तभी आप इन क्वेश्चन को कर पाएंगे। ठीक है जी। तो एग्ज़ाम में आपको इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा।